बाईयों और बेनों, इस प्रदेश में, पिछले छे महीनों में, कितने किसानों ने आतम हत्या किये हैं। किसी भी किसान से बात करो, आपको कहेगा, हमें सही रेट नहीं मिलता। दूसरा सवाल पुछता हूँ, क्या हो रहा है कहते हैं, हमने बीमा का पैसा भरा। आंदी आई, एक रुप्या में मिला। और फिर सवाल पूछते हैं, राहूल जी एक बात बताईए, हमें समझ नहीं आती बात। किसान आतम हत्या करता है, क्यों करता है। पचास हजार रुपए का कर्ज होता है, लाख रुपए का कर्ज होता है। और लाइन लग जाती है, हजारों किसान आतम हत्या करते हैं। पचास हजार रुपए का कर्ज होता है, एक लाख रुपए का कर्ज होता है। कितने किसानों ने मुझसे पूचा। राहूल जी हमें एक बात समझा दीचे, हमने क्या गलती की। एक लाख रुपए का हमारा कर्ज माफ नहीं होता, मकर हिंदुस्तान के अरब पतियों का लाखों करोड रुपए कर्ज माफ हो जाता है, क्यूं। क्यूं। वो पुछतें। ये डर नहीं है तो क्या है। और ये ऐसे ही नहीं पहला है। पहले भी विधर्ब में किसानों को मुश्किल हुई थी। उस समय दिल्ली में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार थी। हमने विधर्ब के किसानों की अवाज सुनी। और एकदम विधर्ब को पैकेज दिया। डर कैसे मिठता है। डर सुनने से मिठता है। डर गले मिलने से मिठता है। मैं आपको बता रहा हूँ, आज बता रहा हूँ स्टेट से। अगर महराश्चरा के चीफ मिनिस्टर, अगर हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री, दिल खोल कर recre प्यार से महराश्चरा के किसान की अवाज सुन ले। यहाँ पे कोई आतम हत्या नहीं करेगा क्योंकि अगर उन्होंने दिल खोलकर आवास सुनी तो जो किसान सहरा है जो उसके दिल में दर्द है उसे वो समझ जाएंगे और अगर उसे समझ जाएंगे तो कुछ ना कुछ मदद वो किसान की कर देंगे यहाँ जाएंगे